हेलो एवरीवन, आज की इस एपिसोड में हम लोग पढ़ने वाले हैं partners capital account with practice questions, profit and loss account इसमें बनाना सीखेंगे एक बार, और Partners कैपिटल अकाउंट और जनरल तीनों हम लोग बनाना सीखेंगे इससे। चैप्टर फर्स्ट हमारा है fundamental of partnership firm accounts. और इसको करने से पहले हम लोग बता दें आपको कि इससे पहले हमने चैप्टर फर्स्ट से वीडियोस हमने बहुत सारे बना चुके हैं। अगर आपको इनमें से किसी चीज़ पे दिक्कत आ रही हो, interest on capital, drawing, profit and loss appropriation account, तो आप हमारे पिछली वीडियो में जाकर के उसको देख सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात कर लें कि अगर हम लोग मेथड की बात करें कैपिटल अकाउंट, तो हमारे दो मेथड से कैपिटल अकाउंट फाइंड किए जाते हैं। सबसे पहला है फ्लक्चुएटिंग और दूसरा है हमारा fixed capital account. Fixed capital account की बात करें तो इसमें हमारे दो बनते हैं, एक होता है हमारा कैपिटल अकाउंट और दूसरा की बात करते हैं तो इसमें हमारा होता है करेंट अकाउंट। सिंपल है, कैपिटल अकाउंट और करेंट अकाउंट, यानी अगर हम लोग को फिक्स कैपिटल अकाउंट के तहत अगर बनाना हो तो उसमें हम लोग कैपिटल अकाउंट और करेंट अकाउंट, यानी दो अकाउंट आपके क्या होंगे, फॉर्म होंगे। बट अगर फ्लक्चुएटिंग कैपिटल की बात करें हम लोग, तो फ्लक्चुएटिंग में दोनों को कंबाइन करते हैं, यानी कैपिटल अकाउंट और करेंट अकाउंट दोनों को कंबाइन करके बनाते हैं हम लोग अगर, तो इसमें क्या होता है, फ्लक्चुएटिंग कैपिटल आता है। चलिए इसके फॉर्मेट देखते हैं हम लोग एक एक करके। तो फ्लक्चुएटिंग अकाउंट का हम लोग सबसे पहले फॉर्मेट की बात करते हैं। तो इसमें हमारा क्या होता है, Partners कैपिटल अकाउंट। तो Partners कैपिटल अकाउंट हम लोग यहाँ डाल देंगे, यहाँ पे पार्टनर कैपिटल ACCOUNTS हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे, और अमाउंट के कॉलम में जितने PARTNERS होंगे, जैसे कि ए बी दो PARTNERS हैं तो दो कॉलम हो जाएगा अमाउंट्स के हमारे। इधर भी हमारे दो PARTNERS हैं तो दो कॉलम हो जाएगा, हमने फॉर्मेट में एक ही कॉलम लिया है तो दो कॉलम हो जाएगा। सबसे पहली बात करते हैं, अगर हमारे पास बैलेंस शीट में जो PARTNERS के कैपिटल का जो बैलेंस है, यानी बैलेंस जो रहेगा वो अगर क्रेडिट बैलेंस है तो यहाँ लिखते हैं बाई बैलेंस बी डी, यहाँ पे अमाउंट डाल देंगे दोनों के। अगर ये क्रेडिट बैलेंस ना होकर के डेबिट बैलेंस अगर है तो यहाँ लिखेंगे टू बैलेंस बी डी, ध्यान दीजिएगा, और यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, अमाउंट पुट कर देंगे। इसके जस्ट नीचे by bank account, by bank account करते हैं। अगर कोई फ्रेश कैपिटल इंट्रोड्यूस कर रहे हैं, अगर आप कैपिटल इंट्रोड्यूस कर रहे हैं तो आप कैश में करेंगे और कैश करेंगे जो भी हमारा जो PARTNERS कैपिटल इंट्रोड्यूस कर रहा है उसके अकाउंट में क्या करेंगे, पुट कर देंगे। जस्ट इसके नीचे यानी जो भी PARTNERS को मिलेंगे उसके अकाउंट में क्या करते हैं हम लोग, क्रेडिट करते हैं। तो बाई सैलरी, सैलरी मिलता ही है। Interest on capital, by interest on capital मिलता है। इसके नीचे अगर कमीशन है तो कमीशन भी यहाँ पे आ जाएगा, बाई कमीशन।
यानी जितने भी PARTNERS के मिलेंगे कुछ भी, वो सारी चीज़ें इसमें आएंगी। उसके बाद अगर profit and loss appropriation account, अगर हमारे प्रॉफिट एंड लॉस यानी ये अप्रोप्रिएशन अकाउंट बना रहे हैं, अगर उसमें हमको प्रॉफिट हुआ है, क्या हुआ है, प्रॉफिट हुआ है, तो हम लोग क्या करते हैं कि PARTNERS capital अकाउंट के क्रेडिट साइड में लिखते हैं profit and loss appropriation account, और जितने PARTNERS को जो जो शेयर मिले रहते हैं वो शेयर क्या करते हैं उनके हम लोग अकाउंट में डाल देते हैं। नेक्स्ट बात करें अगर हम लोग यहाँ पे, तो यहाँ बाई टू बैंक अकाउंट, अगर हमने कोई क्या किया है, कैपिटल विड्रॉ किया है, तो कैपिटल ध्यान दीजिएगा, कैपिटल विड्रॉ किया है तो उनके खाते से क्या करेंगे, ये सारी चीज़ें निकाल लेंगे। इसके बाद ड्राइंग्स अकाउंट में हमारा ड्राइंग जो किया है वो आ जाएगा। नेक्स्ट अगर हमारा आता है Interest on drawing, अगर Interest on drawing हमारा है तो जो जो PARTNERS किए हैं उनके खाते से क्या करेंगे, यहाँ निकाल देंगे। और इन केस ऑफ लॉस, अगर हमारे profit and loss appropriation account में लॉस हुआ है तो आता है हमारा टू साइड में, यानी कि डेबिट साइड में, और टू साइड में लिखेंगे यहाँ पे जो PARTNERS को हम लोग क्या करते हैं ओल्ड रेशियो में जो शेयर किए रहते हैं लॉस को, वो यहाँ पे लिख देंगे। इसके बाद हमारा यहाँ पे आता है to balance C D. C D का मतलब हम लोग क्या करेंगे कि क्रेडिट साइड को टोटल ऐड कर देंगे, डेबिट साइड को ऐड कर देंगे, और अगर मान लो हमारा क्रेडिट साइड अधिक हो रहा है, डेबिट साइड कम हो रहा है, तो यहाँ पे बैलेंस सीडी में जितना बैलेंसिंग फिगर होती है यहाँ पे लिख देते हैं। कौन सा फिगर, बैलेंसिंग फिगर। ध्यान दीजिएगा, हम लोग सिर्फ क्या करते हैं, बैलेंसिंग फिगर ही यहाँ पे नोट करते हैं। अगर हमारा डेबिट साइड अधिक आता है तो यहाँ पे लिखते हैं हम लोग बाई बैलेंस सीडी, और यहाँ पे भी वही बैलेंसिंग फिगर ही क्या करते हैं हम लोग लिखते हैं, बैलेंसिंग फिगर। ध्यान दीजिएगा, बैलेंसिंग फिगर ही हम लोग यहाँ पे नोट डाउन करते हैं। ये हमारा फ्लक्चुएटिंग कैपिटल अकाउंट का फॉर्मेट है। चलिए बात करते हैं हम लोग फिक्स कैपिटल अकाउंट में। सबसे पहले PARTNERS कैपिटल अकाउंट का, यानी इसमें दो बनेंगे, मैंने ऑलरेडी पहले से हम बता चुके हैं कि दो बनेंगे। पहला बनेगा हमारा कैपिटल अकाउंट और दूसरा बनेगा हमारा करंट अकाउंट। तो कैपिटल अकाउंट में सिंपल जैसे हम लोग बैलेंस बीडी करते थे, यानी यहाँ पे वही बाई बैलेंस बीडी, यानी कि अगर हमारा क्रेडिट बैलेंस है हमारे बैलेंस शीट के अंदर तो यहाँ पे PARTNERS वही रहेंगे, जितने PARTNERS रहेंगे वहाँ पे कॉलम रह जाएगा अमाउंट का और उसके खाते में लिख देंगे। कोई बैंक अकाउंट से अगर विड्रॉ किया है तो यहाँ पे लिख देंगे, सॉरी बैंक इंट्रोड्यूस किया, अगर क्या किया है, अगर इंट्रोड्यूस किया यानी पैसा और लाया है तो यहाँ पे क्या करेंगे उनके खाते में लिख देते हैं। सेम चीज़ें अगर हमारे कैपिटल से विड्रॉ हुआ है, कहाँ से, ध्यान दीजिएगा, अगर हमारा कैपिटल से विड्रॉ हुआ है तो यहाँ पे क्या करेंगे, जो PARTNERS विड्रॉ किए हैं उनके खाते से क्या करेंगे यहाँ पे माइनस, यानी कि हम लोग डेबिट कर देंगे। समझ रहे हैं ना, ये डेबिट होता है और ये हमारा क्या होता है, क्रेडिट होता है। सिंपल है। उसके बाद बैलेंस सीडी, यानी कि टोटल करने के बाद जो बैलेंसिंग फिगर हमारी आती है यहाँ पे, उसको क्या करते हैं बैलेंस सीडी में दोनों को कर देंगे बैलेंसिंग फिगर में। सिंपल है, हमारा capital account cap, fix capital account में सिर्फ PARTNERS कैपिटल अकाउंट बनता है। चलिए अब देखते हैं हम लोग फॉर्मेट करंट अकाउंट का। तो करंट अकाउंट में मैंने बोला था ना, जो कैपिटल अकाउंट में दो तीन चीज़ें आ गई, उसके बाद यहाँ पे जो बैलेंस बीडी आता है, इस इसका बैलेंस होता है, ये हमारा होता है करंट अकाउंट का बैलेंस। करंट अकाउंट हमारे कभी कभी बैलेंस शीट में करेंट अकाउंट और फिक्स अकाउंट दोनों का बैलेंस दिया रहता है। करेंट अकाउंट अगर हमारा क्रेडिट बैलेंस है तो यहाँ PARTNERS जो भी रहेंगे ए और बी सी जितने PARTNERS रहेंगे उनके आप क्या करेंगे, जो भी करेंट अकाउंट का बैलेंस रहेगा इधर लिख देंगे। अगर हमारा डेबिट बैलेंस है, बैलेंस शीट यानी कि हमारे डेबिट बैलेंस क्या मतलब, अगर कोई हमारी चीज़ें एसेट साइड में शो की गई तो हमारा डेबिट बैलेंस होता है। अगर लायबिलिटी साइड में शो किया गया है तो हमारा कौन सा बैलेंस होता है, वो क्रेडिट बैलेंस होता है। ध्यान दीजिएगा इस बात को, कभी कभी डेबिट और क्रेडिट करके भी दे देता है। तो अगर हमारा है तो यहाँ पे टू साइड में आराम से यहाँ पे शो होगा। क्लियर है। ये जो भी PARTNERS रहेंगे ए और बी, इनके खाते में क्या करेंगे हम लोग यहाँ पे शो कर देंगे। यहाँ तक क्लियर है। नेक्स्ट अगर ड्राइंग किया है, ध्यान दीजिएगा, अगर ड्राइंग हुआ है, प्रॉफिट का ड्राइंग की बात कर रहे हैं, ऐसे नहीं, ड्राइंग अगर प्रॉफिट का ड्राइंग हुआ है, कैपिटल का नहीं, कैपिटल का अगर ड्राइंग होता है तो यहाँ पे क्या करते हैं, टू कैश अकाउंट लिखते हैं और ये हमारा फिक्स में जाता है। तो यहाँ पे क्या करेंगे, जो PARTNERS रहेंगे उनके खाते में यहाँ पे नोट डाउन कर देंगे। नेक्स्ट है हमारा Interest on drawing, और सेम चीज़ है हमारा जो हमने फ्लक्चुएटिंग में बताया था कि अगर इन केस ऑफ प्रॉफिट, अगर हमको प्रॉफिट होता है तो हमारा कहाँ आएगा, इधर PARTNERS के क्रेडिट में, अगर लॉस आता है तो इसको कहाँ लिखेंगे हम लोग, PARTNERS के डेबिट में। उसी तरह बैलेंस शीट ही हम लोग दोनों को बैलेंस करेंगे। उसके बाद अगर हमारा डेबिट साइड कम पड़ रहा है और क्रेडिट साइड अधिक है तो यहाँ पे हमारा बैलेंसिंग फिगर जो होता है वो क्या हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा बैलेंसिंग फिगर। अरे अगर कम पड़ता है तो बैलेंसिंग फिगर जो हमारी रहेगी वो हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ पे यहाँ पे आ जाएगा दोनों PARTNERS का। तो इस तरह से करके हम लोग PARTNERS कैपिटल अकाउंट क्या करते हैं, बनाते हैं। चलिए हम लोग क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। ये क्वेश्चंस को सॉल्व करके हम लोग को और ज़्यादा अच्छे से इसके बारे में जानकारी मिल जाएगा। तो एक क्वेश्चंस लेते हैं और क्वेश्चंस को लेने के बाद यहाँ देखिए क्वेश्चन है यहाँ पे A and B are partners sharing profit and losses in the ratio of two ratio one. इनका रेशियो क्या है, टू रेशियो वन है। कैपिटल की बात करें तो टेन लाख और फाइव लाख इनकी कैपिटल है। और इनका on first April two thousand eighteen each partners entitled the interest on capital, ध्यान दीजिएगा interest on capital eight percent हमारा है। And B is entitled the salary of three thousand five hundred per month, per month ध्यान दीजिएगा इस चीज़ को, three thousand five hundred per month है। और commission together with commission of ten percent of net profit remaining after, ध्यान दीजिएगा remaining after deducting interest on capital and salary and after charging his commission. मैं इसके बारे में सारे डिस्कस करेंगे, इसलिए इस क्वेश्चन को मैंने सेलेक्ट किया है। इसमें सारी चीज़ें इंक्लूड हो रही हैं तो इसलिए मैंने इसको सेलेक्ट किया है। और इसकी एंड हो रहा है thirty first March two thousand nineteen. Calculate the interest, अब यहाँ पे क्या करना है, the profit for the year ended thirty first March two thousand nineteen to calculate of interest on capital but after charging the B salary, यानी बी सैलरी चार्ज करने के बाद जो हमारा प्रॉफिट दिया है वो फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड दिया है। तो show the division of profit को, डिवीजन ऑफ प्रॉफिट को शो करना है तो एंट्री पास करनी है और prepare the partners capital account, और PARTNERS कैपिटल अकाउंट को भी बनाना है। PARTNERS कैपिटल अकाउंट दो तरीके से बनेगा यहाँ पे, कैपिटल अकाउंट are fixed और फ्लक्चुएटिंग, दोनों तरीके से हम लोग करते हैं। तो इस कैपिटल अकाउंट को बनाने से पहले हमको बनाना होगा क्या, Profit and loss appropriation account. तो यहाँ पे सॉल्यूशन स्टार्ट करने से पहले हम लोग बता दें कि आपको बहुत सारी चीज़ें दी नहीं रहेंगी, ऐसा ना दिया रहेगा कि आपको प्रॉफिट एंड लॉस एप्रोप्रिएशन बनाने के लिए तो इसमें दिया नहीं है, बट आपको Partners कैपिटल अकाउंट बनाने के लिए profit and loss appropriation account बनाना जरूरी होगा। तो आप यहाँ पे हम लोग profit and loss appropriation account बना लेते हैं और इसको बनाने के लिए हमारा फॉर्मेट सबको मालूम है। यहाँ पे पार्टिकुलर्स और यहाँ पे हम लोग लेते हैं अमाउंट इन रुपीज़, यहाँ सिंपल वही पार्टिकुलर, और यहाँ पे लेते हैं हम लोग अमाउंट इन रुपीज़। इसको करते हैं हम लोग यहाँ पे। इसको करने के लिए हमारे सबसे पहले चीज़ यहाँ पे हमने बोला था कि ये हमारा क्या होता है, ये डेबिट साइड होता है और ये हमारा होता है क्रेडिट साइड। तो हम लोग प्रॉफिट याद है हम लोग का फॉर्मेट, अगर नहीं याद है तो जा एक बार जाके चेक कर लीजिए। और फिर देखते हैं यहाँ पे, यहाँ लिखते हैं हम लोग by profit and loss account. ध्यान दीजिएगा, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट। हमारा जो प्रॉफिट गिवन है, यानी जो हमारा प्रॉफिट गिवन है कितना है, फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड जो हमारा प्रॉफिट गिवन है वो after charging the salary, salary charge करने के बाद, यानी कि हम लोग सैलरी चार्ज करने से पहले हमारे प्रॉफिट की बात करें तो हमारी सैलरी थी three thousand five hundred per month, यानी three thousand five hundred into twelve करते हैं तो हमारा आएगा फोर्टी टू थाउजेंड। यानी हमने इस पर forty two thousand already minus कर चुके थे, तो हम लोग प्लस करके तब बाहर शो करेंगे, यानी four lakh ninety two thousand हमारा जो ओरिजिनल सेल प्रॉफिट है ये आ गया। अब चलिए इसके बाद बात करते हैं हम लोग यहाँ पे Interest on drawing है नहीं यहाँ पे, तो हम लोग बात करेंगे इंटरेस्ट ऑन कैपिटल का। तो यहाँ पे to interest on capital I O C लिख देते हैं, और हमारा PARTNERS हैं ए और बी, दोनों का इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, इनका जो इंटरेस्ट कैपिटल है टेन लाख और फाइव लाख है, तो interest on capital eighty thousand और फोर्टी थाउजेंड हो जाएगा, एटी थाउजेंड और forty thousand, eight percent per annum के हिसाब से ten lakh into ten lakh का एट परसेंट एटी थाउजेंड और फाइव लाख का एट परसेंट जो होगा वो हमारा होगा फोर्टी थाउजेंड। यानी कि सिंपल है, कुछ करना ही नहीं है, इनको करके बाहर हमारा आ जाएगा कितना, one lakh twenty thousand. Salary की बात करें तो यहाँ पे बी को सैलरी मिल रहा है, यानी कि बीस सैलरी, तो बीस सैलरी कितना मिल रहा है हमको, बीस सैलरी हमारा वही three thousand five hundred into twelve किए थे यहाँ पे ऑलरेडी फोर्टी टू थाउजेंड, यानी फोर्टी टू थाउजेंड को क्या करना है, सैलरी भी देना है, तो फोर्टी टू थाउजेंड हमने क्या कर दिया, सैलरी दे दिया। इतना क्लियर हो गया। इसके बाद करना है कमीशन भी देना है, ध्यान दीजिएगा यहाँ पे बी को क्या करना है, कमीशन भी देना है, यानी बीज कमीशन। अब इस बीज कमीशन को फाइंड करना थोड़ा सा हम लोग बताएंगे आपको। B's commission, salary account, partners capital account, ये सारी चीज़ें लिख लेते हैं हम लोग। तो यहाँ पे ध्यान देना, मैंने बोला था <clears throat> कि जो सैलरी होता है, यानी कि आफ्टर और बिफोर, आफ्टर और बिफोर, ध्यान दीजिएगा। तो यहाँ पे जो सैलरी देना है उसको कमीशन देना है ten percent of net profit after remaining Deducting interest on capital and salary and after charging commission. तो सबसे पहले डिडक्टिंग कर लेते हैं। हमारा four lakh ninety two thousand total हमारा क्या हो गया, ये प्रॉफिट था। इसमें से हमने माइनस करना है interest on capital, interest on capital one lakh twenty thousand, इसमें से माइनस करना है हमको सैलरी, और सैलरी दिया है फोर्टी टू थाउजेंड। इनको माइनस करने के बाद जो हमारा अमाउंट आएगा वो आएगा थ्री लाख थर्टी थाउजेंड। अब ध्यान दीजिएगा थ्री लाख थर्टी थाउजेंड पे हमें क्या करना है, कमीशन फाइंड करना है। कमीशन फाइंड करने के लिए दो चीज होता है, बिफोर सच कमीशन और आफ्टर सच कमीशन। अगर बिफोर सच कमीशन होता है, देखिए बिफोर सच कमीशन होता है, अगर आपका जितना परसेंटेज है टेन परसेंट है तो वन टेन हंड्रेड कर देंगे बिफोर के लिए। बट अगर आफ्टर होता है तो ten upon one hundred ten करते हैं, यानी जितने भी हमारा परसेंटेज रहता है उसको क्या करते हैं हंड्रेड में जोड़ते हैं। ट्वेंटी रहता है तो twenty upon one hundred twenty कर देते हैं, फिफ्टीन रहता है तो वन हंड्रेड फिफ्टी आफ्टर के लिए। बिफोर के लिए सिंपल जो करते थे हम लोग वैसे करेंगे। यहाँ पे आफ्टर है तो आफ्टर के लिए ten upon one hundred ten करते हैं, तो इसका जो आएगा वो आएगा हमारा कितना, थर्टी थाउजेंड। क्लियर है, ये हमारा थर्टी थाउजेंड आ गया। इसको वर्किंग नोट है भाई, इसको ध्यान दीजिएगा, ये हमारा वर्किंग नोट है इसको। तो यहाँ पे अब बात करते हैं हम लोग यहाँ पे, तो यहाँ पे लिखेंगे कमीशन कितना हो गया हमारा थर्टी थाउजेंड, ये हमारा कमीशन हो गया। इसके बाद जो प्रॉफिट बचेगा, क्या होता है, जो प्रॉफिट बचेगा उस प्रॉफिट को क्या करेंगे हम लोग, बांटेंगे। तो प्रॉफिट हमारा रिमेनिंग बचा कितना, ये टोटल क्या थर्टी थाउजेंड और इसमें से माइनस कर दो, one three lakh thirty thousand था, अगर थर्टी थाउजेंड और इसमें क्या करते हैं डिडक्ट कर देते हैं तो हमारा जो टोटल प्रॉफिट आ जाएगा वो कितना आ जाएगा, थ्री लाख। यहीं पे थ्री लाख को क्या करेंगे, उनके रेशियो टू रेशियो वन में बांट देंगे, यानी यहाँ लिखेंगे to profit transfer to to profit transfer to A's capital account, current account भी कर सकते हैं आप, बी's CAPITAL ACCOUNT, दोनों लिख सकते हैं, कोई गलत नहीं होगा। इनको बांटेंगे तो हमारा आएगा यहाँ पर टू लाख और वन लाख, और इसको जोड़ के हम लोग क्या करेंगे बाहर थ्री लाख लिख देंगे और इसको फिर टोटल कर देंगे four lakh ninety two thousand, और यहाँ भी टोटल कर देंगे। देखिए यहाँ पे वर्किंग नोट हमने किया है, इस वर्किंग नोट को हटा दीजिएगा, आप टोटल करिएगा यहाँ पे four lakh ninety two thousand, इसको भी क्या करेंगे टोटल कर देंगे। तो इस तरीके से हम लोग profit and loss appropriation account बना लेते हैं। अब इसमें से क्या क्या हमको कहाँ कहाँ मिला है ध्यान दीजिएगा। हमको यहाँ पे इंटरेस्ट मिला है, सैलरी मिला है, कमीशन मिला है और प्रॉफिट जो हमारी है प्रॉफिट हुआ है, ध्यान दीजिएगा टू लाख और वन लाख। इस चीज़ को नोट कर लीजिए, अगर आप लोग को देखना है तो आप लोग वो कॉपी ले, कॉपी किताब जो भी रहता है सब लेके बैठिए और लिखते हुए चलिए, क्योंकि इससे आप लोग का जो कन्फ्यूजन है वो क्लियर होता चलेगा और आप लोगों को करने भी आ जाएगा। यहाँ पे आप लोग स्केल से अच्छे से फॉर्मेट बना लीजिएगा।
ठीक है, नेक्स्ट करते हैं हम लोग इसके Partners कैपिटल अकाउंट की बात करते हैं। तो इस चीज़ को थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, आप लोगों ने नोट कर लिया होगा, तो इस चीज़ को देखते रहिए। इस चीज़ का सब यूज हमारा क्या होगा, Partners कैपिटल अकाउंट में होने वाला है। तो Partners कैपिटल अकाउंट बना लेते हैं। Partners कैपिटल अकाउंट बनाने के लिए हमारे पास ध्यान दीजिएगा क्या क्या चाहिए। कैपिटल है हमारे पास सिंपल, यहाँ पे हमारा Interest on capital है, सैलरी है, कमीशन है और हमारा प्रॉफिट है। बस इतना ही मुझे चाहिए और कुछ चाहिए है नहीं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग। कैपिटल अकाउंट यानी फिक्स अगर बनाते हैं तो अगर हमारी फिक्स कैपिटल अकाउंट है, अगर हम लोग फिक्स कैपिटल अकाउंट बनाते हैं, अगर हमारी अकाउंट क्या है, फिक्स कैपिटल है, तो इसके लिए हम लोग पहले कैपिटल अकाउंट बनाएंगे, यानी कि कैपिटल अकाउंट। और कैपिटल ACCOUNTS बनाने के लिए हमारे पास होने चाहिए पार्टिकुलर्स, और जितने हमारे PARTNERS हैं, ए है और बी है, यहाँ भी हमारा पार्टिकुलर्स और हमारे जो ए हैं और बी हैं, इस तरह का इन रुपीस और इन रुपीस। हमने फॉर्मेट लिखवा दिया था, बता दिया था, तो फॉर्मेट आप लोगों को सबसे पहले याद होगा। यहाँ पे सबसे पहला काम करते हैं हम लोग, अगर डेट डालना है तो डेट भी आप डाल सकते हैं, डेट का भी कॉलम होता है किस डेट पे आपने किया है, तो डेट भी आप चाहें तो डाल सकते हैं, ये तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी नहीं होता अगर कुछ नहीं किया आपने तो। तो यहाँ पे सबसे पहले बाई बैलेंस बीडी, सिंपल है। हमारा कैपिटल कितना था, दस लाख और पाँच लाख, याद है मैंने दस लाख और पाँच लाख इनकी क्या थी, कैपिटल थी। यहाँ पे बैलेंस बीडी करके लिख देते हैं। बीच में कोई इंट्रोडक्शन हुआ नहीं है, ना कोई विड्रॉ हुआ है, कुछ भी नहीं हुआ है, सिंपल इतना ही है, इसके अलावा कुछ है नहीं। यानी कि दस लाख ही था, इसमें कोई भी ना हमको कुछ इंट्रोडक्स इंट्रोड्यूस किए हम लोग, ना ही विड्रॉ किए हैं, कुछ नहीं किए हैं, इतना ही था। तो बस इतना ही हम लोग यहाँ लिख देंगे और यहाँ पे लिखेंगे टू बैलेंस सीडी, कितना, सेम अमाउंट टेन लाख और फाइव लाख। यहाँ भी सिंपल वही कर देंगे, टेन लाख और यहाँ पे भी आ जाएगा हमारा फाइव लाख। सिंपल है, बहुत कुछ नहीं करना है, इसमें कुछ दिया ही नहीं है, तो जितना दिया है उतना हम लोग क्या करेंगे इसमें कर लेंगे। ये हमारा हो गया कैपिटल अकाउंट। इसके बाद बनाएंगे हम लोग करेंट अकाउंट, क्योंकि हम लोग हमारा कैपिटल क्या है, फिक्स है, और फिक्स में हम लोग दो बनाते हैं, एक कैपिटल अकाउंट बनाते हैं और एक करेंट अकाउंट बनाते हैं। तो चलिए देखते हैं हम लोग कि करेंट अकाउंट किस तरीके से बनाएंगे। तो करेंट अकाउंट का अगर हम लोग फॉर्मेट करें तो यहाँ पे लिख देंगे हम लोग सिंपली करेंट अकाउंट।
यहाँ करेंट ACCOUNTS हो गया। अब करेंट ACCOUNTS में सिंपल हमारा वही होता है, डेट अगर चाहें तो डेट आप डाल सकते हैं, डेट, पार्टिकुलर्स और अमाउंट में हमारा ए बी, डेट, पार्टिकुलर्स और अमाउंट में हमारा ए बी, जो PARTNERS रहेंगे इनके रुपीज़ में हमारा अमाउंट होता है तो रुपीज़ यहाँ डाल देंगे। डेट अगर आपका है डेट डाल देंगे, नहीं है तो नहीं डालेंगे। तो यहाँ पे अगर बात करें सबसे पहले बैलेंस की, तो यहाँ पे कोई भी हमारा करेंट अकाउंट बैलेंस तो है नहीं, तो इसको हम लोग इग्नोर करेंगे, कोई नहीं देंगे। बात करेंगे उसके बाद अगर हमको सैलरी मिल रहा है, बिल्कुल मिल रहा है यहाँ पे by salary account, by salary account किसको किसको मिल रहा है, सिर्फ बी को मिल रहा था ना फोर्टी टू थाउजेंड, तो सिर्फ बी के खाते में क्या करेंगे फोर्टी टू थाउजेंड सैलरी लिख देंगे। कमीशन भी मिल रहा है तो बाई कमीशन अकाउंट, तो यहाँ पे कमीशन भी लिख देंगे भाई, जो जो मिल रहा है। कमीशन भी सिर्फ बी को ही मिल रहा है, कितना थर्टी थाउजेंड। नहीं अगर मालूम चला कहाँ से आ रहा है तो आप लोग एक बार profit and loss appropriation account क्या करिए, खोलिए और देखिए कि कहाँ से सारे अमाउंट आ रहे हैं। इसके बाद हमारा आप बात करते हैं इंटरेस्ट ऑन कैपिटल का, interest on capital I O C, तो इन ए को कितना मिल रहा है एटी थाउजेंड, ध्यान दीजिएगा ए को जो हमारा इंटरेस्ट ऑन कैपिटल था एटी थाउजेंड था और इसका था हमारा फोर्टी थाउजेंड। चेक कर लीजिए दिक्कत है तो। इसके बाद प्रॉफिट हुआ है हमारा, तो यहाँ पे लिखेंगे profit and loss appropriation account, appropriation account जो प्रॉफिट होता है ना, हमने क्या करता है इधर हम लोग क्रेडिट करते हैं PARTNERS के कैपिटल अकाउंट में। कितना था हमारा ट्वेंटी थाउजेंड, टू लाख और वन लाख। कहाँ से आया चेक कर लीजिएगा आप, मैंने ऑलरेडी बताते समय उसको बताया है। बाकी इसमें कुछ और है नहीं, और इस साइड भी कुछ हमारा आने वाला है नहीं क्योंकि Interest on drawing है नहीं, तो इसको टोटल कर देंगे। और टोटल करने के लिए हमारे पास है यहाँ पे two lakh eighty thousand total कर देंगे अगर हम लोग ए का, और बी का आएगा हमारा two lakh twelve thousand. Total करते रहिए, देखते रहिए, और यहाँ डबल लाइन से क्रॉस कर देंगे। क्लियर है। अब इस टू लाख ट्वेंटी थाउजेंड के इधर तो कुछ है नहीं, तो डायरेक्ट हमारा जो रहेगा क्या करेंगे हम लोग यहाँ पे to balance C D, balancing figure है ना, बैलेंसिंग फिगर कितना आ रहा है भाई, तो इसका two lakh eighty thousand simple है, और इसका हमारा आ रहा है टू लाख ट्वेल्व थाउजेंड, बहुत आसान है। अब इसको हम लोग टोटल इसको भी कर देंगे, यहाँ पे बराबर के कॉलम है ना, यहाँ पे two lakh eighty thousand और इसमें आएगा हमारा टू लाख ट्वेल्व थाउजेंड। क्या आसान है ना, बहुत आसान है। ये हमारा हो गया। अगर हमारा अकाउंट क्या है, फिक्स रहता है, तो दो अकाउंट बनाने पड़ते हैं, कैपिटल अकाउंट और करेंट अकाउंट। बट ध्यान दीजिएगा अगर हम फ्लक्चुएटिंग से करते हैं तो तो फ्लक्चुएटिंग से भी देख लेते हैं। तो अगर हमारा अकाउंट फ्लक्चुएट है, यानी अगर हमारा फ्लक्चुएटिंग अकाउंट है, फ्लक्चुएटिंग से करना है, क्या करना है, फ्लक्चुएटिंग कैपिटल क्या हमारा फ्लक्चुएटिंग से करना है, तो सिंपल है, यहाँ पे सिंपल लिखते हैं हम लोग कैपिटल अकाउंट। क्या लिखते हैं, CAPITAL ACCOUNTS. यहाँ पे स्मॉल इस तरह मैं लिख दिया, कोई इस पर कोई है नहीं, आप कुछ भी कर सकते हो। फॉर्मेट हमारा सेम रहेगा वही, अगर डेट है तो डेट डाल दीजिए, नहीं है तो छोड़िए, डेट की बात बहुत कुछ करते नहीं है, तो डेट डालना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, मैं डाल दे रहा हूँ बट इंपॉर्टेंट नहीं है। नेक्स्ट बात करें अगर पार्टिकुलर्स का, तो यहाँ पे पार्टिकुलर्स और जो हमारे PARTNERS हैं ए और बी का दो कॉलम, फिर हमारा यहाँ पे डालते हैं। डेट डालने में क्या दिक्कत है, हमारे पास स्पेस है, डेट डाल देते हैं, बट आ, कोई ज़रूरी और रिक्वायरमेंट होता नहीं है। पार्टिकुलर्स और यहाँ पे हमारे पार्टनर का नाम ए और बी, यहाँ पे अमाउंट डालना है रुपीज़ में, यहाँ भी सिंपल अमाउंट रुपीज़ में हम लोग क्या करते हैं, पुट कर देते हैं। बात करें यहाँ पे तो सबसे पहले हमारा यहाँ पे आएगा फिक्स कैपिटल वाला by balance B D. By balance B D में कितना था, इसका था भाई टेन लाख और इसका था हमारा फाइव लाख। क्लियर है, इतना तो था ही, चेक कर लीजिए। इसके बाद क्या क्या मिल रहा है इसको, जो सारी चीज़ें मिल रही हैं, यानी कि हम लोग बता जब बताए थे ना हमने कि फ्लक्चुएटिंग बनाते हैं तो फिक्स कैपिटल यानी कैपिटल अकाउंट और करेंट अकाउंट को कंबाइंड कर देते हैं, एक साथ ही कर देते हैं, तो पूरे को एक साथ कर देते हैं। तो देखो क्या क्या आता है, यहाँ पे आएगा फिर बाई सैलरी अकाउंट आएगा, बाई सैलरी अकाउंट कितना कितना सैलरी मिल रहा है, बी को ही मिल रहा है सिर्फ फोर्टी टू थाउजेंड है ना, चेक कर लेते रहिए आप लोग, लिखते चलिए। बाई कमीशन भी अगर बात करें तो कमीशन भी हम किसको मिल रहा है सिर्फ, तो कमीशन भी सिर्फ हमको बी को ही मिल रहा है thirty thousand. Interest on capital की बात करते हैं तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल को शॉर्ट में लिख लेते हैं, यहाँ पे इसका आएगा एटी थाउजेंड और इसका आएगा फोर्टी थाउजेंड। चेक करते चलिए, चेक करते चलिए, कुछ नहीं है, बहुत आसान है। अब हमने प्रॉफिट भी पाया था ना, by profit and loss appropriation account, appropriation account आया था, यहाँ पे इसको मिला था दो लाख और इसको मिला था हमारा वन लाख रुपीस। क्लियर है, कोई दिक्कत है नहीं। डेबिट साइड में हमारा कुछ है नहीं, डेबिट साइड होता है भाई, क्रेडिट साइड होता है, तो इसको हम लोग टोटल यहाँ पे ऐड करते हैं। ऐड करेंगे तो हमारा आएगा twelve lakh eighty thousand, twelve lakh eighty thousand. आप लोग कैलकुलेशन करिए, देखिए इतना ही आएगा। इसका अगर कैलकुलेशन करते हैं तो इसका हमारा आएगा seven lakh twelve thousand, seven lakh twelve thousand इसका आएगा, तो इसका भी कैलकुलेशन करिए। अब यहाँ पे कुछ है नहीं तो डायरेक्टली हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे लिखते हैं टू बैलेंस सी डी ना, यहाँ पे वही अमाउंट twelve lakh एटी थाउजेंड और यहाँ पे हम लोग डाल देंगे सेवन लाख ट्वेल्व थाउजेंड। बहुत आसान है, कुछ करना नहीं है आप लोग को। अगर यहाँ पे बैलेंसिंग फिगर आप चाहें तो डाल सकते हैं, बैलेंसिंग फिगर, बैलेंसिंग समझ रहे हैं, जो बैलेंस हुआ इधर बैलेंस करने के लिए। और यहाँ पे फिर से टोटल वही ट्वेल्व लाख एटी थाउजेंड और इसका ट्वेल्व हमारा seven lakh twelve thousand. Double line से क्रॉस कर देंगे। ये हमारा बन के तैयार हो गया क्या, कैपिटल अकाउंट फ्लक्चुएटिंग से। आप बहुत अच्छे से क्या करेंगे कि फॉर्मेट स्केल से ड्रॉ करेंगे, दोनों लाइन खींचेंगे ना, एकदम सुंदर सुंदर अच्छे अच्छे करेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से हमारा इसको बनता है। अगर हम लोग जनरल की बात करें कि इसको जनरल कैसे बनता है, जनरल भी हमारा बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चंस आते रहते हैं हमारे जनरल में। तो जनरल बनाना बहुत आसान है, एकदम आसान है। अगर हमको ये लेजर समझ में आ गया तो जनरल बहुत ही आसान है। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। आप लोग खोल के रख लीजिए profit and loss appropriation account. तो profit and loss appropriation account में सबसे पहला यहाँ पे यहाँ पे हमने अपने फॉर्मेट ड्रॉ कर लेना, जो हमारा फॉर्मेट होता है date, particular, L F, debit column और क्रेडिट कॉलम ना, आप उसको ड्रॉ कर लेना। हम यहाँ पे एक एक करके अपना एंट्री बताते चल रहे हैं। पहला जो एंट्री होगा, जो हम लोग ट्रांसफर करते हैं ना प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट को, यानी profit and loss account D R to profit and loss appropriation account. याद है हमने क्या किया था, by profit and loss account किया था ना, four lakh ninety two thousand. बस उसी को यहाँ पे क्या करते हैं भाई, डालते चलते हैं, कुछ करना नहीं है। Four lakh ninety two thousand पहला एंट्री कंप्लीट। यहाँ पे लिख देंगे being profit transfer to profit and loss appropriation account. यहाँ से स्टार्ट करते हैं ना, बीइंग नरेशन वो कर देंगे, ठीक है। दूसरी एंट्री क्या पास करेंगे, ध्यान देना। दूसरा एंट्री हमारा पास करेंगे सैलरी। सैलरी का ना क्या करते हैं, सैलरी को कहाँ ट्रांसफर करते हैं, कैपिटल अकाउंट में। हाँ, तो B's salary account D R to C's B's capital account करते हैं। ध्यान दीजिएगा, बी के कैपिटल अकाउंट में हमने लिखा था ना बाई सैलरी अकाउंट, बी के कैपिटल में क्या लिखा था, बाई सैलरी अकाउंट। तो यहाँ पे एंट्री होती है बाई में जो रहता है वो हमारा कहाँ चला जाता है, डेबिट में चला जाता है। जितने भी कैपिटल अकाउंट या कुछ भी बाई में रहता है वो डेबिट में जाता है, जो टू में रहता है टू में जाता है। और जिसका बनाते हैं हम लोग उसके अपोजिट में लिख देते हैं। हमने क्या किया, कैपिटल अकाउंट बना रहे थे बी का, बी के कैपिटल अकाउंट में बी सैलरी जो है वो कहाँ गया था हमारा, क्रेडिट में गया था बाई साइड में, तो वो डेबिट कर देंगे और इसको क्या कर देंगे हम लोग, क्रेडिट कर देंगे, और इसमें आएगा हमारा फोर्टी टू थाउजेंड। कुछ करना नहीं है, बहुत आसान है। ये दूसरा एंट्री हो गई।
तीसरा एंट्री, इसका अगर हम नरेशन लिखना है तो B's salary credited to B's capital account, B's salary credited to B's capital account यहाँ पे लिख देंगे। थर्ड हमारा एंट्री पास करेंगे कि अगर हमारा क्या करें, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में अगर हम लोग ट्रांसफर करते हैं, देखिए दो एंट्री बनेगी सैलरी की, एक कैपिटल अकाउंट में ट्रांसफर करने के लिए और एक हमारा प्रॉफिट एंड लॉस एप्रोप्रिएशन में ट्रांसफर करने के लिए। तो इसको कैसे एंट्री बनेगी, प्रॉफिट एंड लॉस एप्रोप्रिएशन में कहाँ जाता है सैलरी, टू में जाता है ना, तो profit and loss appropriation account D R, ये हमारा क्या हो जाएगा, डेबिट में चला जाएगा, और सैलरी कहाँ जाएगा, बीस सैलरी टू में जाएगा। यहाँ लिखेंगे बीस सैलरी। बहुत आसान है, बहुत आसान है, अगर लेजर बन गया ना तो बाकी सारी चीज़ें करना ना बहुत ही आसान है। ये हो गया हमारा सिंपल। फोर्थ एंट्री क्या होगी, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल। दो चीज करेंगे, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल को पहले कहाँ कर ट्रांसफर करेंगे, कैपिटल में, और कैपिटल में ट्रांसफर करने के लिए क्या करते हैं, यहाँ पे इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, क्योंकि बाई में जाता है इसलिए इसको डेबिट करेंगे, कैपिटल अकाउंट डी आर, और किसके किसके खाते में गया था, to A's capital account to B's capital account. कितना आसान है ना, कितना आसान है। हमने कितना दिया था टोटल, ए को दिया था एटी थाउजेंड और बी को दिया था फोर्टी थाउजेंड, और टोटल इंटरेस्ट ऑन कैपिटल हमारा हमने दिया था वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड। अब इसको क्या करते हैं, चौथा एंट्री हो गया। पांचवा एंट्री में क्या करेंगे कि इसको हम लोग प्रॉफिट एंड लॉस एप्रोप्रिएशन के लिए भी एंट्री मारेंगे। तो प्रॉफिट एंड लॉस एप्रोप्रिएशन के कहाँ जाता है, टू साइड में जाता है, यानी ये टू साइड में जब जाता है इंटरेस्ट ऑन कैपिटल तो प्रॉफिट एंड एप्रोप्रिएशन कहाँ जाएगा, बाई में, यानी डेबिट में जाएगा। तो यहाँ लिखेंगे profit and loss appropriation account D R, आप लोग पूरा लिख लीजिएगा, to interest on capital, interest on capital. क्या क्या कैपिटल गया था, कितना, वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड, और यहाँ पे भी वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड। कितना आसान है ना, बहुत आसान है। कमीशन का भी इसी तरह एंट्री हम लोग पास कर सकते हैं। कमीशन का भी, यानी सिक्स एंट्री अगर पास करना है तो पहले कैपिटल अकाउंट में ट्रांसफर करेंगे, तो कमीशन कहाँ जाता है, यानी B's commission account D R to B's capital account, B's capital account होता है ना, कैपिटल अकाउंट कहाँ जाता है कमीशन, डेबिट क्रेडिट में जाता है, बाई साइड में, बाई वाले को डेबिट करते हैं, और कहाँ जा रहा है, डेबिट किया इसको किसके अकाउंट में, तो बीज कैपिटल में जा रहा है थर्टी थाउजेंड और थर्टी थाउजेंड। अगर हम लोग इसकी एप्रोप्रिएशन की बात करें कि इसकी एंट्री एप्रोप्रिएशन में कितनी होगी, एप्रोप्रिएशन में, तो एप्रोप्रिएशन के कहाँ जाता है, टू में जाता है, तो profit and loss appropriation account क्या हो जाएगा, डेबिट हो जाएगा, और ये कहाँ जाएगा, अकाउंट डी आर, और ये कहाँ जाएगा, टू बीज कमीशन। कितना आसान है इसको करना, अगर आप लोग थोड़ा सा समझ गए तो। थर्टी थाउजेंड और थर्टी थाउजेंड आसान है ना। ये सात एंट्री, आठ एंट्री यहाँ पे करते।
एट वाला यहाँ स्टार्ट करते हैं। आप लोग फॉर्मेट के साथ करिएगा, मेरा पास यहाँ पे थोड़ा सा दिक्कत है, फॉर्मेट नहीं बना पा रहे हैं तो, बट हम लोग सीखने से मतलब है, सीखते रहिए। फॉर्मेट बनाने तो आप लोगों को आता है। Date, particulars, ledger folio, debit amount और क्रेडिट अमाउंट। चलिए एट क्वेश्चन की बात करते हैं। एट में क्या कर रहा है, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट जो हम लोग कहाँ ट्रांसफर करते हैं, कैपिटल अकाउंट में। तो चलिए हम लोग कैपिटल अकाउंट में क्या लिखते हैं, by profit and loss appropriation account लिखते हैं। तो profit and loss appropriation account D R to किसके किसके खाते में जाता है भाई, एज कैपिटल अकाउंट और दूसरा हो जाएगा हमारा टू बेस कैपिटल अकाउंट। कुछ दिक्कत नहीं है, आप लोग के पास अमाउंट है, पेन और कॉपी लेके बैठिए और लिखिए। इसमें जा रहा है हमारा टू लाख, देखिए प्रॉफिट का पार्ट, और इसमें जा रहा था हमारा वन लाख प्रॉफिट का पार्ट, और यहाँ पे जाएगा हमारा थ्री लाख। सिंपल है, बहुत आसान है। ये हमारा हो गया जनरल। हमने क्या किया, जनरल भी बना दिया, और इस जनरल को बनाने का काम कौन किया है भैया, RAM PANDEY ने किया है। My self RAM Pandey. आपको वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक और सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट सीरीज़ में, इसके अगले एपिसोड में, और अगले एपिसोड में पढ़ेंगे एडजस्टमेंट ऑफ क्लोज्ड अकाउंट, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। उसके जितने भी टाइप के क्वेश्चंस हैं हम लोगों ने अलग अलग टाइप के क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करेंगे, सीखेंगे किस तरीके से फाइंड करते हैं। तब तक के लिए जय हिंद।